जय हिंद साथियों, 1971 की लड़ाई के नायक भैरव सिंह अब हमारे बीच नहीं रहे। लोंगेवाले की लड़ाई में दुश्मनों के छुड़ाए थे छक्के। भैरव सिंह साल उन्नीस सौ सत्तासी में बीएसएफ से रिटायर हुए थे। सीने में दर्द और बुखार के चलते हुए उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां पर उन्होंने उनकी अंतिम सांस ली। साल 1971 में भारत-पाकिस्तान युद्ध के दौरान विश्व प्रसिद्ध लोंगेवाले की लड़ाई में वह अपनी बहादुरी के दम पर दुश्मन के सैनिकों पर काल बन टूट पड़े थे। वर्ष उन्नीस सौ में रिलीज हुई फिल्म बॉर्डर में भैरों सिंह राठौर की भूमिका सुनील शेट्टी ने निभाई है। रुपहले पर्दे पर तो भैरों सिंह शेट्टी शहीद हो गए थे, लेकिन असली बीएसएफ जवान और उनकी हिम्मत, शौर्य और बहादुरी की विरासत जीवित है। शहीद जवान भैरू सिंह के बेटे सवाई सिंह ने कहा कि मेरे पिता साधारण व्यक्ति हैं। जब लोग उनसे पूछते हैं तो वह 1971 में युद्ध की कहानी सुनाते हैं। शहीद जवान भैरों सिंह जी के शहीद होने की सूचना मिलने के बाद गांव और गांव के आसपास के क्षेत्र में मातमी सन्नाटा परस गया। वहीं परिवार के तमाम सदस्यों का रो रो कर बुरा हाल। वहीं शासन प्रशासन के लोगों ने सोशल मीडिया के माध्यम से शहीद जवान भैरू सिंह जी को श्रद्धांजलि अर्पित की है। वहीं उनकी वीरता और उनके इस अदम्य साहस को बारंबार नमन किया है। साथियों, बता दें कि शहीद जवान भैरव सिंह जी के शहीद होने की सूचना मिलने के बाद शासन प्रशासन के लोग उनके गांव पहुंचे, जहां अंतिम स्थल की तैयारियों का जायजा लेकर अंतिम तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। वहीं शहीद जवान भैरव सिंह जी का अंतिम संस्कार पूरे राष्ट्रीय सम्मान के साथ उनके गांव में किया जाएगा। देशभक्ति गीतों और भारत माता के जयकारों के साथ शहीद जवान भैरू सिंह जी की अंतिम यात्रा उनके जिला मुख्यालय से उनके गांव तक निकाली जाएगी, जहां हजारों लोगों का जनसैलाब शहीद जवान भैरू सिंह जी को अंतिम विदाई देने पहुंचेगा। भारत माता के वीर सपूत शहीद जवान भैरव सिंह जी सर को उनकी सेवाओं के लिए मैं सत सत नमन करता हूं। वहीं उनके वीर परिवार के लिए गहरी संवेदना प्रकट करता हूं। साथियों, बता दें कि शहीद जवान भैरव सिंह सर का अंतिम संस्कार पूरे राष्ट्रीय सम्मान के साथ उनके गांव में किया जाएगा।